दोस्तो हमारे पास एक डेटा सेट है जिसमें month number अविलेबल है अब इनी number के correspondence हमें पगल वाले column में month के names चाहिए तो हम अगर if condition लगाएंगे हमें 2 या 3 या 4 if condition एक साथ लगानी होगी तो क्या कोई इसका alternative है? जी हाँ इसके लिए हम लगाएंगे s-w-i-t-c-h expression, expression हमारा c1 होगा जिससे हमें reference देनी है अब आपको 1 को january consider करना है हमें 1 लिखना है, quotes के अंदर january लिखना है second हमें 2 को क्या लिखना है? जी हाँ, feb और ऐसे ही हमें 3 को लिखना है, march और that's it, आपने quotes बंद किया, bracket close किया, enter किया आपने इसी formula को नीचे copy and paste किया जैसे हम formula paste करते हैं, और ये देखिए आपने बहुती कम time पे एक बहुती बहतरीन function लगा दिया है इस function को हम कहते हैं switch ये वीडियो पसंद आई है, तो इससे share जरूर करना